डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 3 February 2023 शुक्रवार यानी कि फ्राइडे के दैनिक Rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है: तिथि त्रयोदशी, नक्षत्र पुनर्वसु, योग विषखंबा, कर्ण तैतिल और वार रहेगा शुक्रवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज सेवन नाइन ए एम पे उदय होकर अस्त होंगे सिक्स थ्री पी एम पर। चंद्रमा मिथुन में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पुनर्वसु। सूर्य देवता मकर में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा श्रवण। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 5:24 ए एम से 6:16 ए एम, अभिजीत मुहूर्त 12:14 पी एम से 12:58 पी एम और अमृत काल 6:35 ए एम से 8:22 ए एम। अशुभ मुहूर्त राहु काल 11:14 ए एम से 12:36 पी एम और गुलिक काल 8:31 ए एम से 9:52 ए एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार काली चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि, दिन अच्छा है, एक्सप्रेसिव रहेंगे, मन की बातों को लोगों के सामने बहुत क्लैरिटी के साथ रख पाएंगे और विघ्न भी दूर होते हुए दिख रहे हैं। आज का दिन विघ्न दूर करने का है, आज का दिन ऑब्स्टिकल्स दूर करने का है। जो भी कार्य आपके अटक रहे थे बहुत आराम से आज सॉल्व हो सकते हैं, थोड़ा प्रयास अवश्य करना पड़ेगा। पॉजिटिव माइंडसेट रहेगा और जो कार्य आपकी ही अपनी गलती से अटक रहे थे या आपकी अपनी किसी कमी के कारण अटक रहे थे वो भी आज बहुत आराम से पूर्ण हो सकते हैं। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जो शाम का समय होगा वहाँ पे थोड़े भ्रमित रहेंगे, वहाँ पर थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, लड़ाई झगड़े की थोड़ा सा संभावना हो सकती है, तो थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है, आगे बढ़ने वाला दिन दिख रहा है, नई डायरेक्शन प्राप्त होगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़े चेंजेस आ रहे हैं, उनको एक्सेप्ट करके आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा अनप्रैक्टिकल रहेंगे, आपकी तरफ से ये चीज़ ज़्यादा रहेगी, इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, इंट्यूशन अच्छी रहेगी, अगर कोई एग्जाम आदि है उसमें इसका उपयोग अच्छा कर सकते हैं। सेहत के हिसाब से पेट के रोग और गले के रोग सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है 4, कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत 80%। टॉरस वृषभ, दिन अच्छा है, लेकिन अपने इमोशंस पर कंट्रोल कीजिएगा।
इमोशनली अप एंड डाउन बहुत दिन रहेगा, उसके कारण कुछ गलती हो सकती है। दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, बस इमोशंस पर कंट्रोल करना है। उन लोगों के साथ समय व्यतीत कीजिएगा जिनको बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, जिन पर भरोसा करते हैं। किसी नए व्यक्ति पर या जिसको नहीं जानते उस पर आज ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सेहत अगर बिगड़ रही थी तो उसके संबंध में आज कुछ अच्छा हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, कोई काम अटक रहा है किसी की हेल्प के द्वारा कर लीजिएगा, उसको डिले मत कीजिएगा या अपने आप करके उसको ख़राब मत करने की कोशिश कीजिएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा सा बिजी रहेंगे लेकिन दिन अच्छा जाएगा। आ, काम का प्रेशर थोड़ा ज़्यादा रहेगा लेकिन पैसा आता हुआ दिख रहा है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा सा सजग होना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा कि रिलेशनशिप में भी कंटिन्यूस एफर्ट डालने पड़ते हैं, जिसकी कमी आपकी साइड से दिख रही है। वैवाहिक जीवन आज का ठीक ठाक है, थोड़ा जल्दबाजी आपकी तरफ से ज़्यादा रहेगी, इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा नकारात्मक दिन है, आपके हिसाब से दिन आज का नहीं जाएगा। सेहत आज की ठीक दिख रही है। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि इमोशनली अप एंड डाउन दिन रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है वन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, दिन ठीक है, कम्युनिकेशन अच्छी रहेगी और मन की बातें जो नहीं व्यक्त कर पा रहे थे वो आज व्यक्त कर पाएंगे। चेंजेस बहुत आ रहे हैं, उनको यूज़ करते हुए अपने जीवन में आज कुछ अच्छा कर सकते हैं। स्टेबिलिटी अवश्य दिख रही है आज, साहस और उत्साह दोनों ही दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आज अचानक से कोई बड़ा निर्णय लेना पड़ सकता है तो तैयार रहिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है। अगर रियल एस्टेट से जुड़ा या इवेंट मैनेजमेंट से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा है, दवाइयों से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ थोड़ी प्रैक्टिकल अप्रोच लाइए, बहुत अच्छा रहेगा। अनप्रैक्टिकलिटी ज़्यादा दिख रही है। वैवाहिक जीवन थोड़ा सपोर्टिव रही अपने लाइफ पार्टनर के प्रति, शायद कहीं ना कहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि जानबूझकर, लेकिन अनजाने में आप शायद अपने लाइफ पार्टनर को उतना सपोर्ट नहीं कर रहे, इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा। सेहत के हिसाब से आज का दिन, सॉरी स्टूडेंट्स के हिसाब से आज का दिन ठीक है। ग्रुप स्टडीज़ पर थोड़ा फोकस कीजिए, जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है बहुत आराम से सॉल्व हो जाएंगी। सेहत के हिसाब से गले के रोग तंग करेंगे, पीठ में दर्द रहेगा, लोअर बैक में दर्द रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो दिन ठीक ही जाएगा, साहस भरा जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है चार, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कैंसर कर्क, आज का दिन आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है, धन आता हुआ दिख रहा है, इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे। एक जो अनिश्चितता चल रही थी पिछले कुछ दिनों से, उसका भी आज निवारण होता हुआ दिख रहा है। बहुत शुभ दिन है। कहीं ना कहीं से अपने व्यक्तित्व को निखार कर लोगों के सामने प्रेजेंट कर सकते हैं। कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें प्रेजेंटेशन आदि देनी पड़ती है तो दिन अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि दिन अच्छा है आज का, लेकिन शाम के समय थोड़ी सी चिंता, एंग्जाइटी बढ़ेगी, तो थोड़ा वहाँ पे धैर्य दिखाइएगा, थोड़ा मेडिटेट कीजिएगा, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। जहाँ तक करियर की बात है, कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो दिन बहुत अच्छा जाएगा, लेकिन ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार हो सकते हैं। बिजनेस, बिजनेस में थोड़ा सा नकारात्मक दिन है, लॉसेस हो सकते हैं। इसके साथ ही मानसिक रूप से बहुत परेशान रहेंगे। शायद कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं जा रही, शायद कुछ कदम आपने उठाए हैं, कुछ डिसीजन लिए हैं जो उस हिसाब से काम नहीं करे, तो वो सारी चीज़ें ग्लानि की भावना भी, गिल्ट फीलिंग भी आपके अंदर देगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, सब कुछ ठीक दिख रहा है, थोड़ा सा आपके पार्टनर ओवर सेंसिटिव रहेंगे तो उस चीज़ का ध्यान रखिएगा। वैवाहिक जीवन, वैवाहिक जीवन ठीक है, कम्युनिकेशन पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा कम्युनिकेशन बढ़ाने पर विचार कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अत्यंत शुभ दिन है, एक क्यूरियोसिटी रहेगी, कुछ नया जानने का प्रयास करेंगे तो सफलता मिलेगी। सेहत के हिसाब से सर के रोग और एंग्जाइटी, जैसा मैंने कहा था, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान बली है तो धन के हिसाब से दिन अच्छा ही रहेगा। आपके लिए उपाय है आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। सिंह लियो, अत्यंत शुभ दिन है, अत्यंत लाभकारी दिन है। आज अपने बारे में जानने को मिलेगा, अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, इच्छाएं पूरी होंगी, हर तरफ से शुभता ही आती हुई दिख रही है। जो कार्य बहुत लंबे समय से नहीं हो रहे थे, जिन कार्यों में असफलता प्राप्त हो रही थी, आज का दिन ऐसा है कि थोड़ा सा प्रयास करेंगे, कई चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। एक शुभता, सकारात्मकता भरा दिन आपके लिए दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बड़ा अमाउंट मत लगाइएगा। आज अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। अत्यंत शुभ दिन है आज का दिन। बहुत प्रयास कीजिएगा आज का दिन अपने आप को बिजी रखिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, पुरानी चीज़ों पर मत जाइएगा। कुछ किसी से कहा सुनी हो गई थी तो उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए भी आज का दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से अगर फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पे थोड़ा ध्यान ये रखना है कि कुछ भी एक्सट्रीम में जाकर नहीं करना, चीज़ों को बहुत सरल रखिएगा आज। वैवाहिक जीवन जजमेंटल मत होइएगा, प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, फैमिली का सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है। कुछ ऐसा करने जा रहे थे या करना चाह रहे थे जिसमें फैमिली का अब तक सपोर्ट नहीं था, आज अगर बातचीत करेंगे चीज़ें ठीक हो सकती हैं। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में प्रथम स्थान ही बली है तो ये बता ही रहा है कि दिन शुभतापूर्ण ही रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा, दुर्गा चालीसा एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है वन, कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचासी प्रतिशत। कन्या वर्गो, ठीक ठाक सा दिन है, थोड़ा सा ओवर एक्साइटमेंट ज़्यादा रहेगा, उससे बचिएगा। आज भरोसा किसी पे गलती से भी मत कीजिएगा क्योंकि विश्वासघात मिल सकता है। आगे के बारे में सोचिएगा, छोटी छोटी चीज़ों में उलझ जाएंगे तो अपने आप को उन चीज़ों से दूर ही रखिएगा। छोटी छोटी चीज़ें आज बहुत परेशान करेंगी। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। कुछ गवर्नमेंट से कार्य अटक रहे थे, पूरा करने के लिए अच्छा दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, अगर थोड़ा रिस्क लेना चाह रहे थे आगे बढ़ने के लिए तो ठीक है, वो आज प्रयास कर सकते हैं। कभी-कभी जब बहुत स्टेगनेशन हो जाता है, थोड़ा रिस्क लेना ही पड़ता है, ऐसा ही आपके साथ दिख रहा है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा दिख रहा है। अगर फर्नीचर से जुड़ा कुछ कार्य है आपका लाभ होगा। लव लाइफ एक्साइटमेंट बहुत रहेगी, जो मैंने शुरू में कहा ओवर एक्साइटमेंट, वो कहीं ना कहीं रिलेशनशिप पर भी दिख सकती है, कंट्रोल कीजिएगा। वैवाहिक जीवन शांत रहिएगा, ज़्यादा बातचीत मत करिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, देखिए आपकी संगत कैसी है, आपकी संगत आपको बहुत प्रभावित कर रही है नकारात्मक तौर से। जहाँ तक से, आ, सेहत की बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां घर अत्यंत बली है, तो सेहत का ध्यान रखिएगा। या आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा, दुर्गा चालीसा एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आठ, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत पैंसठ प्रतिशत। तुला लिब्रा अत्यंत शुभ दिन है। आज पैसा भी आएगा, भाग्य भी साथ देगा, रुके हुए कार्य भी बनेंगे और हिम्मत बहुत रहेगी। घर में सकारात्मकता रहेगी, घर में भी खुशियाँ आ सकती हैं। आपके घर के किसी सदस्य के साथ भी कोई प्रॉब्लम हो रही थी, उसका भी आज कुछ ना कुछ निवारण हो सकता है। कोई बड़ा निर्णय लेने से लेकिन बचिएगा, क्योंकि थोड़ा सा ओवर एक्साइटमेंट रहेगा, इच्छाएं बहुत बढ़ जाएंगी, उसका एक इम्पैक्ट निर्णय लेने की क्षमता पर हो सकता है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, थोड़ा अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल रखिएगा। दिन अच्छा है लेकिन आज इच्छाएं बहुत बढ़ जाएंगी। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम है, थोड़ा लड़ाई झगड़ा हो सकता है, कंट्रोल कीजिएगा। बिजनेस, बिजनेस में दिन अच्छा है। अगर इवेंट मैनेजमेंट या फिर एंटरटेनमेंट से जुड़ा कुछ भी बिजनेस है आपका लाभ होगा। लव लाइफ, एक कनेक्शन की कमी दिख रही है, इस पर काम करना होगा। वैवाहिक जीवन, इमोशंस बहुत हाई रहेंगे दोनों साइड से, तो थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, शुभ दिन है, आगे बढ़ने का दिन है। कहीं ना कहीं एक चीज़ की कमी है, बस थोड़ा सा रिसेप्टिव बनिए, चीज़ों को समझा कीजिए, फिर रिएक्ट किया कीजिए। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है तो लाभपूर्ण ही दिन दिख रहा है। उपाय है लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है सात, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। स्कॉर्पियो वृश्चिक, नई शुरुआत करने के लिए अच्छा दिन है। जहां पर मेहनत कर रहे थे, प्लानिंग कर रहे थे, उसके संबंध में भी कुछ अच्छा हो सकता है और अचानक से कोई अच्छी न्यूज़ भी आ सकती है। ऊर्जा सकारात्मक रहेगी, घर के सदस्यों का साथ मिलेगा और गवर्नमेंट से कुछ कार्य अटक रहे थे वो भी पूरे हो सकते हैं। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन नहीं है। थोड़ा अध्यात्म के साइड आज अवश्य जाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, इमोशंस बहुत रहेंगे हावी आप पर, तो एक तो बातें करने से पहले या क्या बोल रहे हैं उससे पहले बहुत सोच लीजिएगा और पर्सनल लाइफ बिल्कुल भी डिस्कस मत कीजिएगा कार्यक्षेत्र में। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, कम्युनिकेशन बेस्ड कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ, लव लाइफ ठीक दिख रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है सच, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़े से सेल्फिश हो रहे हैं, इस पर थोड़ा काम कीजिएगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, जजमेंटल कमेंट्स बिल्कुल भी पास मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स अपनी इनसिक्योरिटीज़ को पहचानिए, उन पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका और दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो दिन अच्छा ही जाएगा। थोड़ा ऑर्गेनाइज रहेंगे तो दिन का बहुत लाभ उठा लेंगे। आपके लिए उपाय है कि काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, आप बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के चलते, कुछ लोगों से संबंध बिगड़ ना जाए इसके चलते अपने आप को बांध के रखा हुआ है। इन चीज़ों से निकलिए। जब जीवन में आगे बढ़ना होता है तो कुछ सेक्रीफाइस भी करना पड़ता है, किसी को छोड़ना भी पड़ता है। अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो इन सब चीज़ों पर विचार कीजिएगा। थोड़ा सा केओटिक दिन रहेगा, यानी कि बहुत कंफ्यूजिंग दिन रहेगा। दिन अच्छा है, बुरा नहीं है, लेकिन दिन का जो शुरुआती भाग है वहाँ पर बहुत कन्फ्यूजन रहेगी। क्या हो रहा है, कोई कुछ अजीब सी चीज़ें बोल देगा, आपका मन एकदम अलग डायरेक्शन में चले जाएगा। शुरुआती भाग को छोड़ दे तो दिन बहुत अच्छा है। थोड़ा आगे के बारे में सोचिए, आज से छः महीने बाद कहाँ अपने आप को देखते हैं, उसके हिसाब से क्या क्या करना है उसके बारे में विचार कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। अगर कॉर्पोरेट सेक्टर में है तो अच्छा ही दिन जाएगा। बिजनेस, बिजनेस में भी दिन ठीक है, लेकिन एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा आप अपने मार्केटिंग पर ध्यान दीजिए। जो भी बिजनेस करते हैं उसके मार्केटिंग पर थोड़ा फोकस कीजिए। लव लाइफ, लव लाइफ ठीक है, थोड़ा अपने फ्रेंड्स के इन्वॉल्वमेंट को अपने रिलेशनशिप में कम कीजिए, आज उस पर थोड़ा काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, लेकिन थोड़ा सा सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आपके अंदर आ रहा है, इस पर काम कीजिएगा। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए दिन बहुत शुभ है, अच्छा ही दिन जाएगा। सेहत के हिसाब से नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान पर ही है, तो बता रहा है दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचासी प्रतिशत। कैप्रिकॉन मकर, आज का दिन ठीक है, अच्छा है, बस भावों पर, इमोशंस पर कंट्रोल और वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। अचानक से धन का लाभ हो सकता है, इच्छाएं अचानक से पूरी हो सकती हैं, लेकिन इमोशंस इतने डायरेक्शंस में भागेंगे कि आप समझ नहीं पाएंगे। खर्चों पर कंट्रोल कीजिएगा। पैसा तो आता हुआ दिख ही रहा है, जैसा मैंने शुरू में कहा था। किसी चीज़ पर बहुत लंबे समय से विचार कर रहे हैं तो अब वो समय है कि विचारों को एक्शंस में बदलना आपको होगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बुरा दिन नहीं है। थोड़ा अपने आसपास के लोगों के साथ संबंधों पर काम कीजिए, कहीं ना कहीं उसकी कमी दिख रही है, उसमें कमी दिख रही है। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा पोलाइट रहिएगा, वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा, जैसा मैंने शुरू में कहा, कार्यक्षेत्र पर बहुत ध्यान देना है। बिजनेस, अगर आपका कुछ भी कार्य जिसमें एनालिसिस बहुत होता है या डेटा का बहुत उपयोग होता है या आप डेटा से ही जुड़ा कुछ बिजनेस करते हैं तो आज का दिन लाभकारी है। लव लाइफ अच्छी है, नेचर समझिएगा थोड़ा अपने पार्टनर का, जो चेंजेस आ रहे हैं जज करने के बजाय ये समझने का प्रयास कीजिएगा कि चेंजेस क्यों आ रहे हैं। वैवाहिक जीवन की बात जहाँ तक है, दिन अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। थोड़ा सपोर्ट दीजिएगा अपने लाइफ पार्टनर को। स्टूडेंट्स के लिए तो दिन बहुत लाभकारी है, ऊर्जा बहुत रहेगी, कोई एग्जाम आपका पड़ता है अच्छा करेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, हृदय संबंधित रोग है, दिक्कत होगी। आंखों के रोग भी तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका अष्टम भाव वाली है, तो ये बता रहा है कि दिन थोड़ा सा अनिश्चितता के साथ शुरू शुरू होगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है तीन, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कुंभ एक्वेरियस, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है, बैलेंस दिन दिख रहा है। शारीरिक और मानसिक ऊर्जा में समन्वय रहेगा, अपॉर्चुनिटीज़ आती हुई दिख रही है, इमेज अच्छी होती हुई दिख रही है, कुछ पब्लिक सेक्टर से जुड़ा काम करते हैं, कुछ ऐसा ऐसी फील्ड में है आपके लोग आपको बहुत जानते हैं, तो आज का दिन बहुत अच्छा जाएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। गुस्से पर कंट्रोल कीजिएगा, स्पेशली फैमिली लाइफ में, पर्सनल लाइफ में और शाम के समय। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है और फाइनेंशियल कुछ आपका काम है, फाइनेंस से जुड़ा काम है, लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा अपने दुश्मनों से बच के रहिएगा, अपने कॉम्पिटिटर से बच के रहिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, आगे बढ़ने का समय है। अगर लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप हो चुका है तो नेक्स्ट स्टेज के बारे में सोचने का समय है। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक दिख रहा है ओवर थिंकिंग के कारण। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन रहेगा। और जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाने का विचार कर रहे थे, चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव बली है, तो बता रहा है कि दिन अच्छा ही जाएगा, बैलेंस जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है दो, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। पाइसेस मीन, दिन ठीक ठाक सा रहेगा, थोड़ा अप्स एंड डाउन भरा रहेगा। सेहत का ध्यान रखिएगा, पैसा उधार मत दीजिएगा और बहस से बचिएगा। आज दिन का जो मध्य भाग है, यहाँ पर थोड़ी सी अनिश्चितता हो सकती है जीवन में, स्पेशली सेहत के हिसाब से। सेहत का ध्यान दीजिएगा, कोई इंजरी भी हो सकती है, तो इन सब चीज़ों का बहुत आपने सोच विचार करना है। आ, कहीं ना कहीं आज का दिन, मैं सेहत बार बार कह रहा हूँ कि अगर आपकी सेहत बिगड़ रही है, अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं हो रही है, तो आज सोच विचार कीजिएगा, कंसल्ट कीजिएगा किसी डॉक्टर से, किसी ऐसे व्यक्ति से, किसी डाइटिशियन से जो आपको सही सलाह दे सके कि सेहत में क्या प्रॉब्लम आ रही है, खान पान में क्या चेंज करना है, लाइफस्टाइल में क्या चेंज करना है। अगर ये बहुत लंबे समय से चलता आ रहा है तो आज का दिन अपनी सेहत पर डिवोट कीजिएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी नई चीज़ें स्टार्ट करना चाहते हैं लेकिन ऑर्गेनाइज नहीं है, इसके कारण वो चीज़ें स्टार्ट नहीं हो रही, तो इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा। और कहीं ना कहीं शायद सेहत भी एक फैक्टर है जिसके कारण चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही। जहाँ तक करियर की बात है, और ट्रैवल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस दिन तो ठीक है लेकिन इच्छाओं पर कंट्रोल कीजिएगा, एक साथ बहुत कुछ करने का विचार होगा, उसके कारण नुकसान हो सकता है। लव लाइफ ठीक दिख रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। वैवाहिक जीवन भी अच्छा है, वाणी में थोड़ी सौम्यता बना के रखेंगे तो और अच्छा जाएगा। स्टूडेंट्स थोड़ा सा अनस्टेबल दिन दिख रहा है, ऐसा लग रहा है माइंड में इतना कुछ चल रहा है, ये भी करना है वो भी करना है, जिसके कारण अनस्टेबिलिटी आएगी। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो थोड़ा सा सेहत का ध्यान आप रखिएगा ही, क्योंकि रोग का स्थान बहुत बली है। मैं आज बार बार सेहत की ही बात कर रहा हूँ, तो उस पर विचार कीजिएगा कि कैसे उसको ठीक करें। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा, लक्ष्मी चालीसा का पाठ करना है एक एक बार। शुभ अंक है चार, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो यह था तीन फरवरी का Rashifal. चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।